हेलो इंडिया, सुप्रभात, की हालचाल, कैसे हो आप सब? हम सब बहुत ज़्यादा बढ़िया है। नए ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है जम्मू कश्मीर से। जी मैं तीसरा वाला टेक ले रहा हूँ, आहिस्ता आहिस्ता बोलने की कोशिश कर रहा हूँ कि आप समझ पाओ मैं क्या बोलना चाहता हूँ। और भाई मैं सुबह ना बहुत जल्दी प्रातः काल में उठा हूँ, मतलब बहुत जल्दी उठ गया कि आज आखिरी वाला दिन है, अच्छी अच्छी मूवमेंट ना कैप्चर करता हूँ। बाद में यार फिर शक्ल मुंह ही नहीं धोया, मैंने सोचा चलो बाद में शुरू करते हैं। और आज भाई घर पे आखिरी वाला दिन है, हम कहाँ पे जा रहे हैं मैक्सिमम तो आपको सभी को पता है, जिनको नहीं पता है उनको मैं बता दूं, आज हम जा रहे हैं श्री केदार बाबा जी के दर्शन करने के लिए। भाई हमें भी चिट्ठी आई है, मैंने देखा है जिसको नहीं बुलाया हो ना, वो लाइन में लगा हो ना बंदा, तब भी वापस आना पड़ता है, क्योंकि लाइन लंबी होती है और नीचे बर्फ होती है, नंगे पाँव जाना पड़ता है। तो मैक्सिमम बंदे ना वहाँ पे हिम्मत हार देते हैं। और यही होता है जब भोले बाबा जी ने बुलाया हो ना, ऑटोमेटिकली ना अंदर पावर आ जाती है, कुछ ऐसा होने वाला है। और ठीक है मेरे दोस्त, अभी ना देखते हैं कि घर पे क्या हलचल चल रही है, कुछ हलचल हुई है वो मैं सारा आपको इसी ब्लॉग में बताता हूँ। और पीछे मैंने बैग भी रेडी कर दिया है, बस अभी छोटा मोटा सामान डालना है, जैसे कोलगेट होगी, टॉवल हो गया, ऐसे छोटे मोटे सामान। मेरे दोस्त मुझे पता नहीं आपके उधर कैसा हाल होगा, पर हमारे यहाँ पे अभी उनतीस डिग्री टेम्परेचर है। हालांकि मैं अभी जस्ट नहाया हूँ तब भी इतनी ज़्यादा गर्मी लग रही है, इतनी ज़्यादा, ऐसा लग रहा है कि चालीस के आसपास पहुँच चुका है, ऐसा फील हो रहा है। ट्वेंटी नाइन है यार, और मैक्सिमम आ जाएगा थर्टी फोर। और आज सूर्य देवता भी नहीं निकले हैं, दिख रहा है ना बादल है बाहर, दिख रहा है ना, तब भी यार इतनी ज़्यादा गर्मी लग रही है। अभी भाई घास तो मामा ने काट दिया, पर हम ना वेट कर रहे थे लाइट आएगी, नौ बजे आई नहीं है, अभी हाथ से उतरना पड़ेगा। और आज ना इन सभी को नहलाना भी है क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी है, ऐसा ना हो कि बीमार हो जाए बेचारे। भाई लोग वैसे ना घर पे नानी जी ना अनारदाने की चटनी बना रहे हैं, और मेरा दोस्त भी आया है पुदीना लेने के लिए। अभी ना मेरे दोस्त को पूछते हैं, उससे ना मैंने तेल दिया था पाँच छः दिन पहले, कैसा असर हो रहा है?
असर कुछ नहीं हो रहा, जड़ गए साले सारे।
अच्छा जो पहले मैं मेरे
पता कैसे मैंने वो तूड़ी वाले बोरे उठाए, सारे जड़ गए।
अच्छा सेम काम जो पहले तीन चार दिन पहले करा ना हमने, वो खेत से भूसा भर के लेके आए थे, सेम इसने भी करा है पूरी रात। और भाई सवेरे सवेरे मेरे को बोल रहा था तूने कैसा तेल दिया है, बाल उगने के बजाय जो मेरे सर के ऊपर बचे हैं ये भी झड़ना शुरू हो चुके हैं। तो मैंने बोला पहले ना वो पूरा सर ना साफ करता है, ऐसे प्रेम चोपड़ा होता है ना, सेम वैसे कर देता है, और बाद में नए बाल निकालता है अपने अनुसार, कुछ ऐसा ही होने वाला है। लगा रहा है ना, झूठ बोल रहा है सच्ची?
आहो खीरा।
<laughs> भाई इनके ना पिस्सू मारे जा रहे हैं, मैंने बोला था ना सुबह, सॉरी मामा जी ने बोला था ना सुबह ना सर्फ एक्सेल लेके आना है, इनके पिस्सू ना बुरी तरह से मारने। ओ बाप रे पिस्सू देखो यार, ओ भाई ये दिख रहे हैं ना मोटे मोटे चलते हुए।
ते पिच्छू
ये, ये शुक्र है मामा ने नहला दिए भाई, ये तो मर ही जाते सच्ची।
ते पिच्छू ये दमन चले इक बैठे ये मिंट दमन चलेआ।
ये देखो कितने सारे हैं। अच्छा ये खतरनाक होता है फिर सर्फ एक्सेल है ना।
ते अपना बड़ा ही भार अज्ज।
भाई इतने सारे हैं, कम से कम अगर वेट करेंगे ना कम से कम पचास ग्राम निकलेंगे यार। ये तभी मामा इनकी इतनी ज्यादा मतलब इन्हें खाने पीने को मिलता है, पर इनकी खातिरदारी इन्हीं, क्या बोल रहा हूँ मैं, इनकी फिर से बोलना पड़ेगा। इनको ना खाने पीने के लिए इतना कुछ मिलता है, पर ये ना बड़े नहीं हो रहे, मतलब हेल्दी नहीं हो रहे, क्योंकि पिस्सू ना इनका खून पीते रहते हैं। वेट कर, तेरा नंबर भी आने वाला है, डोंट वरी। पर इतने ज्यादा पिस्सू नहीं देखे सच्ची यार। मामा ये आ कहाँ से रहे हैं जो खत्म ही नहीं हो रहे? अभी से मजा आ रहा है। है मामा? अभी ना मामा जी ना इन्हें साइड पे बांध देंगे, नहलाना नहीं है। जो लगाया है ना सर्फ एक्सेल, वो अच्छी तरह से ना जो बचे हुए पिस्सू है ना, कीटाणु शाणु सारे मार देने हैं। भाई अभी ना मामा जी ने बोला है जितने भी है ना छोटे छोटे बालक शालक सभी को लेके आ, क्योंकि आज गुम भी पड़ रहा है। गुम का मतलब है कि क्या बोलते हैं गुम को यार, हम लोग गुम ही बोलते हैं, मतलब बहुत सारे। चुप कर यार, एक तो वीडियो बनाने नहीं देते। रुक जा, तेरा नंबर भी लगाता है मामा। अरे रुक यार, माँ कसम बकरी इतनी बेकार लगती है ना मुझे। एक तो भाई इसका पेट भरा भी रहेगा ना तब भी चलाती रहती है। अरे रुका, आहिस्ता चलना मासी। मामा उल्टी करके
आओ उल्टी करिए।
इन्हें पता नहीं है इनके लिए कितना अच्छा काम कर रहे हैं हम भाई। मतलब इतना घास डाल दिया ना इन्हें, पत्ते शत्ते ये ना हेल्दी नहीं हो रहे, क्योंकि इनका खून ना पिस्सू पीते रहते हैं।
मैं मतलब दो पैकेट हो गए।
ये पहली बार देखा होगा कि भाई सर्फ एक्सेल से ना बकरियां धोई जा रही है।
चल फिर दो दे दो आई भाई वो भाई सर्वे भाई।
कुछ टाइम पहले ना बकरियों को नहला रहे थे, मैंने सोचा नहीं था क्योंकि मैंने ना आधा घंटा पहले नहाया हुआ है, पर कुछ हालात ही कुछ ऐसे कर दिए जॉर्डन ने कि मेरे को भी नहाना पड़ा। इवन कि मेरे को कपड़े भी अपने फेंकने पड़े भाई। मतलब अभी खाना खा रहे होंगे सवेरे सवेरे, मैं नाम नहीं लेना चाहता, आप समझ गए होंगे क्या करा इसने।
कोई बात नहीं,
मतलब मुझे पूरा भर दिया यार, पूरे कपड़े फेंकने पड़े।
बच्चा है।
तो भाई साहब अभी नंबर आया है छोटे से बालक का, इसे हम बोलते हैं लोकल भाषा में कट्टी बोलते हैं, पंजाबी में भी कट्टी बोलते हैं। तो भाई सबसे ज़्यादा जो इस वायरस से इन्फेक्टेड है ना, इन्फेक्टेड ही बोल सकते हैं, क्योंकि भाई इतने ज़्यादा हो चुके हैं ना, इससे पहले ना आज तक कभी नहीं हुए हमारे मवेशियों को, पहली बार हुए हैं। और सबसे ज़्यादा इन्फेक्टेड यही है, क्योंकि इसके ऊपर ना बड़े ऐसे कम कम बाल हैं, मतलब बहुत ज़्यादा दूर दूर हैं, तो सबसे ज़्यादा इसे वो टारगेट करते हैं। ये देखो इतने सारे चले जा रहे हैं आगे पीछे, ऐसे मेले में आ रखे हो ना ऐसे चल। और ये देखो भाई छोटा सा जॉर्डन ना कितना ज़्यादा काम पर है बेचारा, सर्दी हो गई है शायद इससे, पर इसे पता नहीं आज सबसे ज़्यादा गर्मी पड़ी हुई है यार। ऊपर देख कितने सारे चल रहे हैं, पता क्या होते हैं मैं आपको दिखाता हूँ। जॉर्डन ले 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 ले, ये देख भाई, ये दिख रहा है ना चलते हुए दिख रहा है, अरे कहाँ चला गया, अभी वो मर रहे हैं ना, ये दिख रहा है ना भाई चलता हुआ मर गया है।
Thank you Nirwala भाई, इतनी दोपहर को ना मेरा पार्सल लेके आई है। वैसे अपने काम के लिए गई थी। Thank you भाई इस पार्सल में क्या होने वाला है वो तो मैं आपको बताने वाला हूँ। और अभी टाइम हो चुका है दोपहर के ढाई। अभी मैं बैग पैकिंग मतलब बैग फिल करना शुरू करने वाला हूँ। मतलब जो छोटा मोटा सामान है ना वो डालना है सारा। वैसे मैंने इकट्ठे करके रखा हुआ है। और अभी ना मामा जी गए हैं खेतों वाली साइड, जो अपनी गेहूँ बची हुई है ना, मैंने कितनी बार ब्लॉग में बता दिया, पर वो ना छः महीने की मेहनत है मामा जी की। और आपको पता है ना वो सबसे ज़्यादा वाली गेहूँ है, वहाँ पे दस कनाल होगी। मैं हर बार आपको पूरा डिटेल में बताता हूँ कि क्या बता आपको कनाल वाला सिस्टम समझ नहीं आता होगा। ये भगवान सूर्य देवता इस टाइम इतनी गर्मी फेंक रहे हैं ना, पर अभी ना उतनी गर्मी नहीं है जितनी सुबह गर्मी थी। ऐसा लग रहा था सुबह भाई आज तो सूर्य देवता शायद धरती से धरती के पास आ चुके हैं, बट अभी थोड़ा इतनी ज़्यादा गर्मी नहीं लग रही है। मैं आपको क्या बात, अंशु भी आ गया स्कूटी ठीक करवा के भाई इतनी जल्दी। अच्छा मैं क्या बताने वाला था, कहाँ पे पहुँच चुका हूँ। मतलब अभी ना मामा जी चले गए हैं खेत वाली साइड, क्योंकि कंपाइन आने वाली है ना, तो उसके लिए ना चाय शाय लेके जानी है, क्योंकि वो कंपाइन वाले पाँच छः बंदे होते हैं और बेचारे दिन रात काम करते हैं, चाय शाय लेके जाते हैं और अपने सारे जितनी गेहूँ है ना वो भी शाम को लेके आनी है, पर मैं शाम तक निकल जाऊंगा। मेरी छोटी बहन आ गई, आपके लिए एक गिफ्ट है, लेके भी चली गई है। अंशु हो गई ठीक से स्कूटी? क्या हुआ? अभी ऑर्डर करे हैं भाई। अंशु ना नाइट ड्यूटी पे जाता है ना, आज सोया भी नहीं है, तो अभी नाइट ड्यूटी पे जाने वाला है शाम को सात बजे, मतलब शाम को जाएगा, मैं बोल रहा हूँ अभी जाएगा। और अभी अंशु सोएगा। अरे काका ऐसे मत फेंक यार, कितनी जल्दी है इन्हें सामान दिखाने के लिए, पता है क्या चीज़ है। अभी भाई मासी भी कटाई, गेहूं की कटाई करवाने के लिए आए हैं, पर मामा जी ने आज कंपाई नहीं फिर आधी भाई बात ही खत्म कर दी, क्योंकि यार अभी ना गर्मी बहुत ज़्यादा हो चुकी है, अभी कौन गेहूं की कटाई करेगा, मर जाएगा उल्टा। काका दे दे। और ये वाली चीज़ पता क्या है, दिखा तो सही, फिर राधिका ने मारना भी है मेरी दूसरी बहन ने। भाई ये पता क्या है, मतलब मेरे पास ना वो पहले वाले शूज़ नहीं है, जो वाटर प्रूफ वाले शूज़ थे ना वो नहीं है, तो मैं ये ना शूज़ को पहनने वाला है, मैक्सिमम लोगों को पता होगा। इससे ना बर्फ़ के बीच ना ग्रिप भी बनी रहती है, प्लस शूज़ के अंदर ना पानी भी नहीं आता, और जिससे जो मेरे दूसरे वाले शूज़ है ना वो भी वाटर प्रूफ बन जाएंगे। और ये मेरे मेरे को मिले हैं साढ़े तीन सौ रुपये में, सही है यार, साढ़े तीन सौ में ये कम से कम भाई ना वाटर प्रूफ वाला काम करने वाले हैं। और आपको बताया ना श्री बाबा केदारनाथ में ना बहुत ज़्यादा ठंड होती है, और इससे ना थोड़ी अंदर गर्माहट बनी रहेगी। मेरे दोस्त अभी ना एक हफ्ते के बाद जब मैं घर वापस आऊंगा ना, क्योंकि इन दिनों में ना अभी इतनी ज़्यादा गर्मी नहीं है, पर अगले महीने में ना जो गर्मी होगी ना, हाँ फोर्टी फोर, यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा फोर्टी टू फोर्टी फोर जाता है। दिक्कत पता क्या है, फोर्टी फोर की ज़्यादा टेंशन नहीं है, दिक्कत यह है कि हाँ जी अच्छा मूछें दिखा रही है अपनी। दिक्कत पता क्या है? एक बजे तक ना सूर्य देवता बिल्कुल सामने रहते हैं और भाई जिसकी वजह से ना यहाँ पे पहले लाइट आती है गरम गरम फिर उसके बाद ना नीचे वाला प्लस्तर भी गर्म हो जाता है। और कूलर इसलिए चाहिए क्योंकि कूलर ना हम इस वाले रूम में लगाएँगे, दोपहर को ना सारे इकट्ठे होके ना इस रूम में घुस जाते हैं। अभी भी कम से कम पाँच छह लोग होंगे, मामा जी जस्ट अभी गए हैं, नानी जस्ट अभी उठ के बाहर आए हैं, मासी भी आई है, देखो सारे बाहर आ गए। और सारे भाई इसी रूम में घुसे हुए हैं, क्योंकि ये वाला रूम ना ठंडा है अभी फ़िलहाल। पर आने वाले एक दो महीने के बाद ना ये वाला रूम भी गर्म होना शुरू हो जाता है, क्योंकि उस टाइम फिर 44 बहुत ज़्यादा होता है। और ये नीचे वाला प्लस्तर है ना, ये भी गर्म होना शुरू हो जाता है। और बेड के ऊपर तो कोई नहीं सोता है, क्योंकि यहाँ पे ना मोटे वाले मैट्रेस हैं, गद्दे हैं, और ये गद्दे इतने ज़्यादा गर्म हो जाते हैं ना भाई, पूछो मत। तो इसलिए ना वापिस आने वाला ना कूलर लेंगे एक बढ़िया वाला, और फिर सारे वहीं से सोया करेंगे। भाई बाबा केदारनाथ जाने के बाद ना वहाँ पे होगी तगड़ी वाली स्नो, और मुझे लग रहा है जो मैंने एक कवर मंगवाया है ना वाटरप्रूफ वाला, ये ना थोड़ा छोटा सा हो चुका है, पर इसमें ना बड़े वाले साइज़ ही नहीं थे, एक ही साइज़ था ये वाला फ्री स्टाइल वाला यही ऑर्डर करा है, पर ये दिखने में ना बड़ा छोटा सा लग रहा है, दिख रहा है ना। और इसके बाद एक अच्छी चीज़ है कि नीचे वाली साइड ना ग्रिप बनी रहेगी। अरे जॉर्डन पीछे हो जा, तेरे खाने वाला सामान नहीं है। और ये वाली स्कूटी है भाई जो मासी ना इंश्योरेंस लेने वाले हैं, क्लेम करने वाले हैं, पर ये कहीं से टूटी नहीं है भाई। कहाँ से टूटी हुई है? अच्छा ये वाली छोटी सी खरोचें आई है भाई, दिख रहा है ना, छोटी सी स्क्रैच है यहाँ पे, इसके लिए क्लेम ले रहे हैं। पर मासी को ना मैं समझा दूँगा, क्योंकि क्लेम लेने के बाद ना उसकी वैल्यू ना बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। बाकी बाकी तो सही है। भाई लोग उस दिन भी हम बड़ी दोपहर को गए थे, आज भी बड़ी दोपहर को जा रहे हैं, सेम टाइम पे जा रहे हैं, अभी डेढ़ बजा हुआ है। चलो भाई अभी ना एक बात अच्छी हो चुकी है, मैं ना कमेंट रीड करता रहता हूँ, उसमें ना एक बात मतलब काफ़ी सारे भाई लोग लिखते हैं कि अंकुश तू आजकल काम करता है, नहीं तो पहले सारे ही बोलते थे काम चोर है तू काम नहीं करता, पर अभी देखो मैं कितने सारे काम करता हूँ ना। अभी तो भाई जाना पड़ रहा है श्री बाबा केदारनाथ जी के दर्शन करने के लिए, नहीं तो भाई बहुत सारे काम करने थे अभी। जैसे गेहूँ निकली है उसे घर भी लेके आना था शाम को, प्लस वो भूसा ना कल उसे बांधना भी है, नहीं तो सारा उड़ जाता है हवा में। बहुत सारे काम थे, बट वो शायद मेरे आने तक ये कर देंगे, जहाँ पे नहीं हुए होंगे ना एक हफ्ते में, फिर सारे मैं भी हेल्प करूँगा। मतलब थोड़ा ही काम है, भूसे को ना बांधना है खेत में, नहीं तो हवा में उड़ जाता है। और दूसरा ये है कि भाई अभी ना धान की पनीरी भी देनी है, उसके लिए एक छोटा सा खेत बनाना पड़ता है, उसमें पानी शानी लगा के बहुत सारा काम करना पड़ता है, सारा को पता चल ही जाएगा। फिलहाल अभी वाले काम पे फोकस करते हैं, सारा हमें लेके जाना है। और मामा जी अभी वेट कर रहे हैं लक्की जी को कि लक्की जी को, वाह लक्की जी को, लक्की को बोला कि जल्दी आओ भाई, लेट क्यों हो जा रहा है। भाई वो सामने दिख रही है ना मशीन, तो भाई कब की आ रखी है वो, गलती से ना हमारे मोहल्ले का ट्रैक्टर है ना यो, मतलब आ, मामा जी के चाच मामा जी के चाचा जी के लड़के का है, कैसे समझाओ, मतलब मोहल्ले का ट्रैक्टर है ना, तो वो ना थोड़ा रास्ते में लगा हुआ है, ये मशीन ना यहाँ से ऊपर जाने वाली है, तो इसलिए मशीन कब से यहाँ पे खड़ी है। तो भाई अभी ना लक्की ने चाबी लेके आया घर से, अभी ये साइड पे करना है, फिर जाके मशीन आगे जाएगी। बट अभी हमने बोल दिया भाई अभी रुके हो यहाँ पे, चाय शाय पी के जाओ, सही है ना।
और भाई लोग आजकल ना इस मशीन को ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं लोग, वो पता क्यों देते हैं? क्योंकि ये मशीन ना आठ कनाल कटवानी हो ना, आठ कनाल कैसे समझोगे? बस समझ गए आप यार, आठ कनाल कटवानी हो ना, जैसे वो नीचे वाला खेत है ना, वो तीन कनाल है, उसका डबल कर लोगे ना, छः कनाल फिर भी बहुत ज़्यादा हो जाएगा। मतलब ना दो हज़ार रुपया लेती है एक आठ कनाल काटने का, और जो बंदे होते हैं ना, वो लेते हैं छः हज़ार रुपया तो मान के चलो कि वो ना तीन गुना ज़्यादा महंगे पड़ते हैं। तो इसलिए ना इस मशीन को प्रेफरेंस दी जाती है। भाई लोग फ़र्स्ट टाइम ना इतनी जॉइंट मशीन मतलब इतनी बड़ी मशीन मैं इतनी पास से देख रहा हूँ, वो भी रुकी हुई, चलती हुई देखी है, वो भी दूर से देखी हुई है। एंड भाई ये पता कैसे काम करती है, इतनी बड़ी है ना, यहाँ पे जो भी गेहूँ फंस जाती है ना, पहले मेरे को लग रहा था ये वाले लंबे लंबे है ना, ये घूमते हैं, पर ये घूमते नहीं है, एक जगह स्टेबल है, जो भी गेहूँ इसमें फंस जाती है ना, वो कटने के बाद ना, अरे नीचे काटने वाले भी लगे हुए हैं। ये दिख रहा है ना, यहाँ पे काफ़ी तेज ब्लेड भी है भाई। गलती से चलना शुरू होगी ना, मेरी उंगली काट देगी भाई एक सेकंड में। और यहाँ से गेहूँ कटने के बाद ना पीछे जाती है, उसके बाद तो बड़ा लंबा प्रोसीजर है। एंड कितनी जॉइंट है ना भाई, कितनी बड़ी है भाई ये। अरे मौका मिलेगा ना, मैं आपको ऊपर से भी दिखाऊँगा, सही है ना? चलाने तो नहीं देंगे मेरे को। बैठने देंगे। ठीक है, थोड़ा सा ट्राई करेंगे, क्योंकि ऊपर वाली साइड ना बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी आती है। एंड भाई इसके ड्राइवर होते हैं ना, उनको भाई सल्यूट है यार, इससे दिन रात चलाना, क्योंकि जब ये चलती है ना, इतनी सारी धूल मिट्टी जाती है एंड सारी धूल मिट्टी ना मुँह में ही चली जाती है। और बहुत सामने दिख रहा है ना वो है भाई इस मशीन के ड्राइवर भाई साहब, और थोड़ा पास जाके दिखाता हूँ कि 24 घंटे जब आप मशीन को चलाते हो, धूल मिट्टी खाने के बाद आपकी हालत कैसी होती है।
ਜਿੱਥੇ ਕਣਕ ਵੱਢ ਗਏ ਆ ਉੱਥੇ।
ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਬਾਬਾ ਜੀ।
ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ।
ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਹਿੰਦੀ ਬੋਲਣੀ ਪੈਣੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਬੜੀ ਕਮ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਮਤਲਬ 24 ਘੰਟੇ ਚੱਲਦੀ ਹੈ
ਇਹ ਰਾਤ ਨੂੰ 10 11 ਵਜੇ ਤੱਕ ਚੱਲਦੀ ਆ।
ਅੱਛਾ ਮਤਲਬ ਘੱਟੋ ਘੱਟ 16 ਘੰਟੇ ਤਾਂ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਨਾ?
ਹਾਂ ਹਾਂ ਹਾਂ।
ਤੇ ਦੋਨੋਂ ਡਰਾਈਵਰ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਟਾਈਮ ਤੇ ਚਲਾਉਂਦੇ ਨੇ?
ਹਾਂ।
ਅੱਛਾ ਤੁਹਾਡੀ ਮਸ਼ੀਨ ਹੈ ਸਰ ਜੀ?
ਮੈਂ ਫੋਰਮੈਨ ਆ।
ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਮਾਲਕ ਹੋਰ ਮਾਲਕ ਅੱਛਾ ਮਾਲਕ ਕਿੱਧਰ ਹੈ?
ਮਾਲਕ ਇਹ ਆ।
ਅੱਛਾ ਕਿੱਧਰ ਦੀ ਮਸ਼ੀਨ ਹੈ ਇਹ?
ਪੰਜਾਬ ਦੀ।
ਪੰਜਾਬ ਦੀ?
ਹਾਂ, ਸੰਗਰੂਰ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੀ।
ਸੰਗਰੂਰ ਦੀ? ਅੱਛਾ ਤੇ ਚਲਾਉਣ ਵਾਲੇ ਹੀ ਹੈ ਨਾ?
ਇਹ ਡਰਾਈਵਰ ਆ, ਇਹ ਇਹ ਡਰਾਈਵਰ ਆ।
अच्छा बारी बारी चलाते ने। भाई ड्राइवर भाई की कंडीशन कुछ ऐसी रहती है क्योंकि धूल मिट्टी ना काफ़ी ज़्यादा आगे से आती रहती है ना है ना? चलती रहनी है ना धुंध मिट्टी आगे तो।
और धुंध मिट्टी ਦਾ बहती रहती है।
<laughs> और भाई ये ना काफ़ी ज़्यादा चौड़ी है और हमारी जो सड़कें हैं ना बड़ी छोटी छोटी है और दिख रहा है ना कम से कम डबल है भाई। और इसलिए थोड़ी सी ना दिक्कत हो रही है यहाँ तक लाने के लिए। एंड खुद ही देख लो ये सामने वाले पेड़ भाई काफ़ी सारे हैं। और कितनी जॉइंट मशीन है ना। ओ भाई यहाँ पे मुझे लग रहा है थोड़ी बहुत ना फंस चुकी है क्यों अरे मशीन पूरी घूम गई भाई, क्योंकि इस वाली साइड भी ये वाला बड़ा ट्री है, उस वाली साइड भी ट्री है। पर ड्राइवर साहब काफ़ी अनुभवी लग रहे हैं, निकाल दी भाई।
पीछे से देखने से देखने से ना ऐसा लग रहा है कि जगह बड़ी कम थी, बट उन्होंने टेढ़ी मेढ़ी करके निकाल दी। भाई लोग देखा जाए ना, अभी हमारे मोहल्ले वालों ने ना कम से कम चार चार दिन लगा के ना अपनी आधी आधी काटी हुई है और दोपहर का टाइम है, सारे रेस्ट करने के लिए गए हुए हैं। जब वो शाम को आएँगे ना, वो देखेंगे भाई अंकुश की तो सारी कट चुकी है और वो जितनी भी दिख रही है ना, वो सारी हमारी है जो कटने वाली है। और ये बस हमारे मोहल्ले वालों की थोड़ी थोड़ी बची हुई है। एक ये बचा हुआ है, एक वो वाली, बाकी सभी ने काट लिया भाई। और अभी ना हमें बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ रही है ये वाली साइड करने के लिए। दिख रही है ना परियाँ, ये साइड पे करनी पड़ती है भाई। चलो मैं भी करता हूँ। आखिरकार भाई बहुत सारी परियाँ साइड करने के बाद पूरा आधा घंटा लग गया इसे हमारे खेत तक पहुँचने के लिए। चलो भाई चलते हैं अभी, करते हैं अभी श्री गणेश। और ये जितनी भी दिख रही है ना सारी भाई, कम से कम अभी भी यहाँ पे एक घंटा लगने वाला है, क्योंकि ये लंबे लंबे खेत है ना, और ये बहुत ज़्यादा टाइम लगाती है भाई। और दिख रहा है ना हमारे मोहल्ले वालों ने सभी ने काट लिया है। जब ये शाम को आएँगे ना एकदम से भाई चकाचौंध रह जाएँगे कि भाई इनकी कट कैसे गई पहले पहले। <laughs> भाई लकी का हौसला है, जब मैं सुबह आपको बता रहा था ना कि इतनी ज़्यादा गर्मी पड़ रही है, उस टाइम लकी ना जे वाला खेत काट रहा था और लकी ने कल से आ रहा है, लकी ये भी काटा हुआ है, आज काटा हुआ है, ये कल से काटा हुआ है। तो भाई लोग पूरे 35 मिनट में ना मशीन ने हमारी एक किला गेहूँ खत्म कर दी पूरी की पूरी। और अभी टाइम हो चुका है फल की प्राप्ति करने का, मतलब गेहूँ तो कट चुकी है, अभी ये ना सारी गेहूँ वहाँ पे निकालने वाला है बाहर भाई। एंड वो वाला सीन ना बड़ा सेटिस्फैक्शन वाला सीन होता है। लो भाई जितनी भी गेहूँ इसने स्टोर करके रखी है ना सारी बाहर निकल चुकी है। ओ भाई थोड़ी आगे कर ले, सारी गेहूँ बाहर चली गई। लो भाई पूरे एक एकड़ की गेहूँ ना सारी यहाँ पे स्टोर कर दी है, मतलब यहाँ पे लगा दी है। एंड अभी चेकआउट करते हैं भाई अपनी गेहूँ कैसी है। बिल्कुल साफ है भाई, बिल्कुल साफ है। और दाना भी काफ़ी मोटा है, पर जो हमारी नीचे वाली गेहूँ है ना वो काफ़ी दाना इससे भी मोटा है भाई। ठीक है पर यार पूरी छः महीने की मेहनत है मामा जी की। फिर भाई वो नीचे वाला खेत है ना, कितनी भाई हमने ना मतलब भाग दौड़ करी है एंड कितने ज़्यादा थके भी है। यहाँ पे देखो, आधे घंटे थर्टी फाइव मिनट लगाए सारे और सारा फिनिश कर दिया, दाने भी सामने रख दिए हैं गेहूँ के। तो अभी ना ट्रैक्टर वाले को कॉल करने वाले हैं, क्योंकि जे वाले दाने ना हम अपने पास नहीं रखने वाले हैं। जो नीचे वाले खेत के है ना, सात क्विंटल, वही काफ़ी है हमारे लिए। वैसे भी आपको पता है ना, महीने के बाद राशन मिल ही जाता है, टेंशन क्यों, काम क्यों करना चाहता, सही है ना? और सात क्विंटल हम अपने पास गेहूँ रखते हैं पूरे साल के लिए। और ये वाली सारी सेल करनी है, क्योंकि भाई अभी दान भी लगाना है उसके लिए। बड़ा लंबा प्रोसीजर होता है यार। मतलब मान के चलोगे जो धान लगाते हैं, पाँच हज़ार रुपये लेते हैं, वो भी लगाने। और भाई लोग, किसान की सबसे अच्छी बात पता क्या रहती है? ऐसे हमारी ये फ़सल निकली है ना, सबसे पहले ना इसमें से ना भगवान का हिस्सा निकाला जाएगा, जो कि यहाँ पे मैं मंदिर जाता हूँ ना हर मंडे, वहाँ पे भगवान शिव को चढ़ाया जाएगा। और गेहूँ ना ये लास्ट में इतनी ज़्यादा छोड़ दी जाती है मतलब ये तो ज़्यादा छोड़ दी है, थोड़ी बहुत छोड़ दी जाती है कि मतलब अगले साल और दुगनी हो तो लास्ट में थोड़ा सा छोड़ दिया जाता है। धान का भी सेम ऐसा रहता है, जो पहला हिस्सा होता है ना, भगवान शिव को चढ़ाया जाता है। और ये हमने ना इसे बोलते हैं हम मतलब बंद दी है, भगवान को छोड़ दी, भगवान के नाम की निकाल दी है।